अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड। फ्रेंड आज मैं आपको 12 वाट का led bulb repair करने का तरीका बताऊंगा कि एक 12 वाट led bulb को आप अपने घर में कैसे रिपेयर कर सकते हैं। तो आज हमने ये दो बल्ब लिए हैं, एक बल्ब के अंदर डीओबी चिप लगी हुई है और एक के बल्ब के अंदर चिप ड्राइवर लगा हुआ है। तो हम इसको रिपेयर करते हैं। रिपेयर करने का मैं आपको तरीका बताऊंगा कि इसको रिपेयर कर कैसे करते हैं। इससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों को भी शेयर करें। तो इसको बल्ब को रिपेयर करने के लिए जो हमें चीज़ें दरकार चाहिए वो आपको बता दूँ। इसके लिए हमें एक मीटर की ज़रूरत है, ये मीटर है, और एक सोल्डरी सोल्डर वायर की ज़रूरत है, और एक हमें बोर्ड की ज़रूरत है, और एक सोल्डिंग काविया की ज़रूरत है ये, ठीक है। तो भी हम पहले इसको ओपन करते हैं इन led bulb को। ये ओपन कर लिया, इस बल्ब के अंदर डीओबी चिप लगी हुई है, ये आप देख सकते हैं इनके अंदर डीओबी चिप लगी होती है। डीओबी चिप और ड्राइवर में फ़र्क क्या होता है वो आपको नेक्स्ट कभी वीडियो में बता दूंगा, ताकि हमें हमारी वीडियो ज़रा लंबी ना हो जाए, इसलिए मैं ज़रा टाइम नहीं लूँगा। चिप डीओबी चिप और जो चिप ड्राइवर में फ़र्क होता है वो आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। तो भी हम इसको रिपेयर कैसे करते हैं ख़राब led bulb को वो आपको बताऊंगा। ये आप सबसे पहले इसकी जो एलईडी लगी हुई है वो हम चेक करेंगे इसमें से ख़राब कौन सी है। सिंपल सा मैं आपको तरीका बता बता दूं, जो एलईडी के अंदर छोटा सा डॉट होगा ना वो समझ लें कि आप वो एलईडी ख़राब है। जैसे इस एलईडी में छोटा सा डॉट आपको नज़र आ रहा है तो ये led bulb इसकी वजह से ख़राब हुआ है। तो इसको सही करने का तरीका कैसे है वो आपको बता दूं। आपने किसी भी नोकदार चीज़ के ज़रिए आपने इस एलईडी को चिप से लहदा कर लेना है, ऐसे, ठीक है। ये लहदा हो गया। इसके अंदर एक पॉजिटिव होता है और दूसरा नेगेटिव होता है, तो हमने इसको पॉजिटिव नेगेटिव को आप सोल्डिंग की मदद से इसको सोल्ड करना है, यानी कि आम लफ्ज़ों में इसको शॉर्ट करना है। तो जैसे ही हम इसको शॉर्ट करेंगे तो ये led bulb ऑन हो जाएगा। इससे पहले हम आपको ये ऑन करवा कर चेक करवाते हैं कि ये ऑन हो रहा है कि नहीं। ये देखें, अब ये ऑन नहीं होगा। तो जैसे ही हम इसको सोल्ड करेंगे तो फिर ये ऑन हो जाएगा। ये अब ऑन नहीं हो रहा। तो अभी हम इसको सोल्ड करते हैं, सोल्ड करके फिर आपको ये बल्ब चेक करवाते हैं। इस काविया की मदद से हम इसको सोल्ड करते हैं।
अब इसको हम सोल्ड करते हैं। ये हमारा led bulb सोल्ड हो गया, तो अभी हम इसको ऑन करके चेक करते हैं। ये देखें, ये हमारा led bulb ब्लिंक करना शुरू हो गया। तो ऐसे ही आप led bulb को apny ghr main hi ठीक कर सकते हैं। ये ठीक है, ये बल्ब हमारा ऑन हो गया। ये देखिए, तो ऐसे ही हमने इसको सोल्ड कर लिया। तो ये सब एलईडी को आपने एक मरतबा नज़र, तो जिस led bulb में हमें कुछ भी छोटा सा डॉट नज़र आएगा तो उसको हमने सोल्ड करना है, यानी कि आम लफ्ज़ों में इसको शॉर्ट शार्ट करना है, तो फिर हमारा led bulb ऑन हो जाएगा। तो इसी तरह हमारे पास एक और led bulb है जिसके अंदर चिप ड्राइवर लगा हुआ है। ये हमारे पास led bulb है, इसके अंदर चिप ड्राइवर लगा हुआ है, इसके नीचे बॉडी के अंदर ड्राइवर है। ड्राइवर कैसा होता है वो भी आपको दिखा दें। ये ड्राइवर है, इसको ड्राइवर बोलते हैं, जिसके अंदर ट्रांसफार्मर, कैपेसिटर, आईसी वगैरह लगे होते हैं, जो इसको 220 से डीसी करंट चिप को मुहैया करता है। तो ऐसे ही ये चिप है, ये आपको ये सेम चीज़ वही है, ये ओपन भी मैंने की हुई है, तो आपके लिए ज़रा आसानी होगी देखने में। तो अभी हम इसको ठीक करते हैं कि इसको कैसे, इसके अंदर भी सब दाने ठीक है, सिर्फ ये led bulb में छोटा सा डॉट डॉट है, ये देखें, ठीक है, इसमें छोटा सा डॉट आपको नज़र आ रहा होगा, बाकी एलईडी सब ठीक है। तो भी हम इसको भी किसी कटर की मदद से हम इसको लहदा करते हैं, चिप को, एलईडी को चिप से लहदा करते हैं, और इसका जो पॉजिटिव और नेगेटिव होगा इसको हम काविया की मदद से सोल्ड कर देंगे, यानी कि शार्ट कर देंगे। जैसे ही हम इसको शार्ट कर देंगे करेंगे तो फिर भी फिर ये led bulb हमारा ऑन हो जाएगा। अब इसको हम शार्ट करते हैं।
ये हमारा led bulb शार्ट हो गया, तो अभी हम इसको ऑन करते हैं और चेक करते हैं कि हमारा led bulb ऑन होगा कि नहीं। पहले हम ऐसे ही आपको चेक करवाते हैं। ये देखें, ये हमारा led bulb ऑन हो गया। तो ऐसे ही आप अपने घर के तमाम एलईडी अपने घर में ही खुद ही ठीक कर सकते हैं। इसको ऑन करते हैं फिर लगाकर, ये देखिए। तो अगर हमारी led bulb bulb की जो चिप है वो अगर सारी ख़राब हो तो फिर इसका जो बेस्ट हल ये है कि इसके अंदर जो ये चिप है ये उतारे, इसकी इसकी जगह आप न्यू चिप लगा दें तो फिर हमारा led bulb फिर न्यू हो जाएगा। ये तकरीबन बीस पच्चीस रुपए की ये एलईडी चिप मिलती है मार्केट से, आपको बआसानी मिल जाएगी। तो वो चिप आप न्यू इसमें लगाएं तो आपका led bulb ऑन हो जाएगा। तो अगर हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लगी है प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करना, लाइक करना और दोस्तों को भी शेयर करना। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपको टार्च जो लाइट है वो कैसे बनती है उसकी वीडियो मैं आपको दिखाऊंगा कि वो टार्च लाइट को अपने घर में कैसे इसको बना सकते हैं। तो वो इंशाल्लाह मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो ये हमारी आज का टॉपिक था कि ख़राब led bulb को आप अपने घर में कैसे रिपेयर कर सकते हैं। ये बहुत ही इजी और आसान काम था जो मैंने आपको बता दिया है। इसके अलावा led bulb के हवाले से आपको किसी किस्म की कोई भी इंफॉर्मेशन हो तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं, तो इंशाल्लाह मैं आपके साथ पूरा ताउन करूँगा। led bulb के हवाले से कोई भी इंफॉर्मेशन हो तो आप मुझसे बात कर सकते हैं। led bulb की मेरी फील्ड है, तो मेरे पास ऑल led bulb assemble होते हैं ज़ीरो वाट से लेकर साठ वाट तक। तो इसका अगर आप बिज़नेस करना चाहते हैं तो वो भी आप मुझसे इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। इंशाल्लाह मैं आपको पूरा इसका गाइड दूंगा, गाइड करूंगा। कोई भी इंफॉर्मेशन हो तो इसके बारे में मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। तो अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करना, लाइक करना और दोस्तों को भी शेयर करना। ओके भाई, खुदा हाफिज़, शुक्रिया।